हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel LWD Job में। एक और नई vacancy का नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें 29 सितंबर तक किसी भी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ग्रेजुएट पास कैंडिडेट कोई भी सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएट आप हैं तो बिल्कुल यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। मूल वेतन यहाँ 50,925 से आपका स्टार्टिंग है और सैलरी जो है आपकी 96,765 तक रहने वाली है। ठीक है, तो यहाँ पर सैलरी जो है आप देख सकते हैं 88,000 जो है पर मंथ आपकी, ये मानिए कि आपको ये मिलेगी ही। सभी राज्यों के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट की बिल्कुल परमानेंट vacancy है। प्रशासनिक अधिकारी का पद है। चलिए देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर vacancy जो है कहाँ से जारी की गई है और जो है क्वालिफिकेशन, कैसे आवेदन करना है, नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें दोबारा से चेक कर लेंगे। The New India Insurance Company Limited की तरफ से vacancy है। भारत सरकार का उपक्रम प्रशासनिक अधिकारियों में जर्नलिस्ट और स्पेशलिस्ट श्रेणी वन की भर्ती आई है। इसमें जो है 50 पद जो है लेखा के हैं, जर्नलिस्ट के 120 पद हैं और कुल जो है यहाँ पर 170 नंबर ऑफ vacancy है। ऑनलाइन पंजीकरण आवेदन शुल्क का भुगतान 10 सितंबर से 29 सितंबर तक कर सकते हैं। इसमें जो है ऑनलाइन परीक्षा चरण वन 13 अक्टूबर 2024 को रहेगा। चरण दो में ऑनलाइन परीक्षा वस्तुनिष्ठ और वर्णनात्मक दोनों होगी 17 नवंबर 2024 तक। ठीक है, तो बिल्कुल प्रशासनिक अधिकारी का पद है। यदि आप आवेदन करना चाहते हैं, ये वेबसाइट का लिंक है new India dot C O dot in. किसी भी राज्य के कैंडिडेट यहाँ आवेदन कर पाएंगे। जर्नलिस्ट के लिए आपके पास जो है ग्रेजुएट की डिग्री या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। ठीक है, 60% मार्क्स के साथ में सामान्य उम्मीदवारों के लिए S C S T P W B D के लिए 55% अंक होने चाहिए आपके ग्रेजुएशन में या पोस्ट ग्रेजुएशन में। स्पेशलिस्ट के लिए क्या चाहिए, तो स्पेशलिस्ट के लिए केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी समकक्ष योग्यता आपकी जो है यहाँ पर मांगी गई है। चार्टेड अकाउंट कास्ट तथा मैनेजमेंट अकाउंटेंट एवं किसी भी क्षेत्र में स्नातक या स्नातकोत्तर न्यूनतम 60% अंकों के साथ में। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पीडब्ल्यूबीडी के लिए 55% या फिर एमबीए वाले फाइनेंस, पीजीडी डीएम फाइनेंस में एमकॉम वाले 60% अंकों के सहित में। ठीक है, सामान्य उम्मीदवारों के लिए, अदर कैटेगरी के लिए 55% मार्क्स के साथ में आप आपके पास डिग्री होनी चाहिए। सैलरी मैंने आप लोगों को बता ही दी है, आपकी जो है मूल वेतन जो है यहाँ पूरा बता दिया गया है। 50,925 तो आपकी बेसिक पे ही है। उम्र सीमा यहाँ पर न्यूनतम 21 और अधिकतम 30 वर्ष है।
एस सी एस टी को पाँच साल की छूट है, अन्य पिछड़ा वर्ग नॉन क्रिमिलियर को तीन साल की, दिव्यांगजन को दस साल की, भूतपूर्व सैनिक पाँच साल की छूट दी गई है। यदि किसी कैंडिडेट को इंग्लिश में प्रॉब्लम है तो हिंदी में भी जो है नोटिफिकेशन दिया गया है, अभी आप लोगों को बता दिया जाएगा। चयन कैसे होगा तो चयन बता दिया, प्रारंभिक परीक्षा होगी आपकी चरण वन में और उसके बाद जो है द्वितीय चरण में मुख्य परीक्षा रहेगी। प्रारंभिक परीक्षा में क्या पूछा जाएगा तो अंग्रेजी, तर्क ज्ञान परीक्षा, मात्रात्मक योग्यता, कुल सौ होंगे यहाँ पर प्रश्न। और जर्नलिस्ट के लिए वस्तुनिष्ठ परीक्षा में तर्क ज्ञान परीक्षा, अंग्रेजी भाषा, सामान्य ज्ञान, मात्रात्मक योग्यता, यहाँ पर पूर्ण योग है 200 का। स्पेशलिस्ट के लिए तर्क ज्ञान परीक्षा, अंग्रेजी भाषा की परीक्षा, सामान्य ज्ञान परीक्षा और मात्रात्मक योग्यता। फीस आप देखें, आवेदन शुल्क जो है कितना है, सामान्य कैटेगरी यहाँ पर E W S O B C आठ सौ पचास रुपये रहेगा। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पी डब्ल्यू बी डी सौ रुपये मात्र रहेंगे। तो फीस बहुत ज़्यादा है और अधिकारी का पद है, ठीक है, तो सोच समझ के जो है आप अप्लाई करें, क्योंकि इसमें जो है आप लोगों को एग्ज़ाम भी फाइट करना है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पी डब्ल्यू बी डी ये कैंडिडेट तो अप्लाई कर ही दें। यहाँ पर प्रथम चरण की परीक्षा के लिए बताया गया है कि सेंटर जो है कहाँ कहाँ बनाए जाएंगे, तो आप देख सकते हैं। पूरा जो है आप लोगों को पढ़ना है, उसके बाद ही आवेदन करना है। मैंने आप लोगों को बता दिया है कि the New India Insurance Company Limited की तरफ से जो vacancy आई है, नोटिफिकेशन चेक करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे नीचे चले आना है और जैसे ही आप नीचे आएंगे यहाँ पर रिक्रूटमेंट सेक्शन आपको नज़र आएगा, इस पर आप लोग क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद ये पेज ओपन होगा, सबसे ऊपर दिखेगा recruitment of administrative officer 2024। यहाँ पर click here to apply online, online आप अप्लाई कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। एडवर्टीजमेंट जो है इंग्लिश में, हिंदी में, दोनों में आप देख सकते हैं। तो ये vacancy थी बिल्कुल परमानेंट। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.